और स्वास्थ्य मंत्रालय ने देश भर में कोरोना वैक्सीन की डिलीवरी के लिए एक एप्लीकेशन का चुनाव किया है। लोगों को कोविन एप्लीकेशन पर रजिस्टर करना होगा और ये ऐप वैक्सीन से जुड़े डेटा को स्टोर करेगा। इस ऐप में एडमिनिस्ट्रेटर, रजिस्ट्रेशन, वैक्सीनेशन और बेनिफिशियरी के लिए अलग-अलग मॉड्यूल होगा और वैक्सी-, वैक्सीनेशन से जुड़ी सभी रिपोर्ट्स भी यहाँ पर उपलब्ध होगी। एक बहुत ही अहम और दिलचस्प जानकारी भी आपको दे दें, कोविन ऐप दरअसल इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क यानी कि ई विन का अपग्रेडेड वर्जन है और ये जो ई विन था उसे भारत में इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है और अब उसको अपग्रेड करके कोविड वैक्सीनेशन के, अ, की जो पूरी प्रक्रिया है उसमें इस्तेमाल में लाया जाएगा। सीधा लिए चलते हैं आपको मुंबई न्यूज़ रूम, हमारे वहां पर श्वेता इस समय हमारे साथ जुड़ रही हैं और श्वेता हमें इस ऐप के बारे में और ज़्यादा जानकारी देंगी।
जी बिल्कुल गौरी, स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से एक ऐप जो कोविन ऐप है वो लोगों के लिए, साथ ही साथ जो प्रशासन होगा जो पूरे वैक्सीनेशन प्रक्रिया में शामिल होगा, उन दोनों के लिए, दोनों पक्षों के लिए बहुत ही अहम और महत्वपूर्ण है। और सबसे पहले ये बता दें कि ये जो ऐप की बात की जा रही है स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा, उसका पर्पस क्या है, उसका मोटो क्या है, उद्देश्य क्या है। सबसे पहले तो ये है कि जितने भी अगर इस कोविन ऐप के बारे में बात करें तो किनको ये टीकाकरण यानी वैक्सीनेशन दिया जाना है, डेटा रिकॉर्ड से लेके और किसने ये वैक्सीनेशन लिया, किसने नहीं लिया, इन सब का जो रिकॉर्ड होगा वो इस जो ऐप है उसमें सम्मिलित रहेगा गौरी। और इसमें जैसा आपने कहा कि पांच मॉड्यूल हैं, स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से इस ऐप द्वारा पांच मॉड्यूल बताया गया है और दर्शकों को हम एक एक करके पांचों मॉड्यूल के बारे में बताएंगे। सबसे पहले अगर हम मॉड्यूल की बात करें, ये जो कोविन ऐप लॉन्च किया गया है, आप भी इसे अपने मोबाइल फ़ोन पर कर सकते हैं। और सबसे पहला वाला जो है इसका, हम ये बता दें कि जो पहला मॉड्यूल है उसमें एडमिनिस्ट्रेशन मॉड्यूल है। इसके ज़रिए ये होगा कि जो प्रशासनिक मॉड्यूल उन लोगों के लिए है जो टीकाकरण कार्यक्रम है, यानी जो वैक्सीनेशन पूरा प्रोसेस है उसको वो अमली जामा पहनाएंगे, किस तरीके से उस प्रोसेस को वो आगे ले जाएंगे, वो सब इसमें होगा। वो इसमें ये भी होगा कि कितने सेशन किए गए, टीका लगवाने वाले लोगों का जो रिकॉर्ड है, नोटिफिकेशन, ये सब जानकारी आपको लोगों को ये जो एडमिनिस्ट्रेटर मॉड्यूल है उसके ज़रिए मिलेगा। साथ ही साथ अगले अगले मॉड्यूल की बात करें जो कि है रजिस्ट्रेशन मॉड्यूल, जो जिन लोगों को ये वैक्सीनेशन लेनी है वो अपना रजिस्ट्रेशन इस मॉड्यूल के अंतर्गत करवा सकते हैं। इसके साथ ही साथ बड़ी संख्या में अगर बताएं तो इसमें जानकारी भी अपलोड की जाएगी और जो स्थानीय प्रशासन होगा और जो सर्वे करता होंगे, शोध करता होंगे और किस गंभीर बीमारी से जुड़े, वो सब यहाँ पे रजिस्टर होगा गौरी। और तीसरे मॉड्यूल की बात करें तो वो है वैक्सीनेशन मॉड्यूल। जैसा स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा कहा गया कि वैक्सीनेशन मॉड्यूल उन लोगों की जानकारियों को वेरीफाई करेगा जो टीका लगवाने के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करवाए हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जिनको वैक्सीनेशन दिया जाना है वो उसकी जानकारी इस पे रहेगी और इस बारे में क्या ताज़ा स्टेटस है वो भी इसमें रहेगा।
अगले मॉड्यूल की बात करें तो वह बेनिफिशियरी मॉड्यूल। इसमें यह है कि जो टीकाकरण जिनको लगने वाला है, जो बेनिफिशियरीज है, लाभान्वित लोग जिनको हम कह सकते हैं आसान शब्दों में, साथ ही साथ इससे एक क्यूआर कोड होगा और जब vaccination लग जाएगा उसके बाद उनको एक क्यूआर कोड और ई सर्टिफिकेट उनको भेजा जाएगा इसके तहत। और पांचवा और आखिरी मॉड्यूल जो इस ऐप का होगा वो है रिपोर्ट मॉड्यूल। इस रिपोर्ट मॉड्यूल के जरिए अगर हम बात करें तो कार्यक्रम से जुड़ी रिपोर्ट तैयार होंगी, जिसमें कि जो vaccination है उसके कितने सेशन हुए, यानी टीकाकरण के कितने सेशन अब तक हुए, कितने लोगों को vaccination कोरोना का दिया गया और कितने लोगों ने रजिस्ट्रेशन के बावजूद vaccination नहीं किया। तो ये सब जो है वो इस रिपोर्ट जो मॉड्यूल होगा उसमें होगा। और इस ऐप की दर्शकों को एक खास बात और बता दें कि इस ऐप में एक और सबसे अहम बात यह है कि जो कोल्ड स्टोरेज है उसका भी डेटा होगा कि जो vaccination है कोरोना की वो कोल्ड स्टोरेज में जो रखे जाएंगे उसका पूरा एक अगर कहें जो रियल डाटा हम बोलते हैं कि वास्तविक जो डेटा होगा वो भी इस ऐप में रहेगा। गौरी।
जी, बहुत ही अहम ऐप है और ये जो भारत में एक मेगा स्तर पर vaccination ड्राइव चलाई जाएगी कोविड vaccine आने के बाद, उस समय ये ऐप बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होगा। जैसा कि श्वेता समझा रही थी कि अलग-अलग जो एस्पेक्ट्स हैं vaccination के उसमें ये मदद करेगा ऐप। शुक्रिया श्वेता इस पूरी जानकारी के लिए।